क्वेश्चन नंबर एक आपने देख लिया होगा, 6.2 की बात कर रहा हूँ, Class-9th की बात कर रहा हूँ। और भी हमारे रनिंग वीडियो चल रहे हैं, उम्मीद है आप उनको भी देख रहे हैं। जो आपका कोई साथी हो, मान लो ये हमारी नाइन्थ क्लास की चल रही है और टेंथ क्लास में अगर आपका कोई साथी हो, और भी हमारे जो अदर वीडियो है, प्लॉट को कैसे नापा जाता है, सोने का दाम कैसे निकाला जाता है, और भी काफ़ी ज़्यादा हमारे चर्चा में वीडियो रहे हैं। और अगर आप उनसे वंचित रहे हैं तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। चैप्टर 6.2 चल रहा था Class-9th का, और उसका क्वेश्चन नंबर 2 आज हम देखेंगे। 1 हमने पहले देख लिया था, ठीक है भाई। तो देखना सबसे पहले इस डायग्राम को देख लेना बेटा। ये डायग्राम है ए बी समांतर सी डी, यानी कि ये वाली जो रेखा है ये इसके समांतर है और ये वाली जो रेखा है इसके समांतर है, ठीक है। वाई अनुपात जेड, ये कोण और ये कोण है तीन अनुपात सात में है, और आपको ज्ञात क्या करना है, अक्ष का मान ज्ञात करना है। किसका मान ज्ञात करना है भाई, क्वेश्चन चेक कर लेता हूं, सिर्फ अक्ष का मान ज्ञात करना है। देखो कैसे करना है बेटा, दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं है, क्या नहीं, दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं है। बस जैसे मैं करवाऊं ना, एक बार वैसे कर लेना, खलास हो जाएगा काम, खलास हो जाएगा। देखो कैसे करना है। सबसे पहले सबसे पहले आपको लिखना है ए बी समांतर है किसके, सी डी के, एंड सी डी समांतर है किसके है, ई एफ के। ठीक है भाई, हो गया इतना काम। एक चीज मैं लिख सकता हूं क्या, एक्स प्लस वाई बराबर 180 डिग्री, क्योंकि बेटा ये क्या है, आपस में अंतःकोण है, अंतःकोणों का योग है, ये अंतःकोणों का योग लिखा है मैंने। एक्स प्लस वाई को जोड़ा और 180 के बराबर कर दिया, तो ये क्या है, अंतःकोणों का योग है। इस इन दोनों से क्या निकलेगा, इन दोनों से क्या निकलेगा कि जो मेरा अक्ष है, ये समांतर रेखाएं हैं, इस रीजन से जो ये कोण है इस कोण के बराबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अक्ष बराबर z हो जाएगा। इसको मैं समीकरण नंबर 2 दे रहा हूं, इसको समीकरण नंबर दे एक दे रहा हूं। क्या करूंगा, समीकरण 2 का मान समीकरण 1 में, यहां पे लिख दो समीकरण 2 से। बेटा यहां पे अक्ष का मान z है ना, तो इस अक्ष का मान z रख दूंगा, z प्लस वाई बराबर 180 डिग्री, समीकरण नंबर 3। सर जी थे ई z को मान क्यों रखियो और अक्ष भी या फिर और क्यों भी तो रख सका। बेटा मैंने एक बात बताओ थे कि अगर मैं ये मान नहीं रखता, अगर मैं ये मान नहीं रखता तो मेरे पास क्या है कि मैं किसके बराबर करता भाई, क्योंकि इन दोनों को तो अनुपात दे रखा है, तो इन अनुपातों को मैं इसके साथ में अक्ष के कुछ भी लगा के यहाँ पे इसका मान रख के और यहाँ से इसका मान निकाल सकता था, और वैसे मैं नहीं निकाल सकता था। तो यहाँ पे देखिए ये इतना काम हो गया ना। उसके बाद में y और z का जो अनुपात है वो तीन अनुपात सात है। अभी ये तो अनुपात है, लेकिन अब देखो y को तो मैं मान लेता हूं तीन के और z को मान लेता हूं सात के, और y और z का मान अलग अलग आ गया ना, तो लिखो y और z का मान समीकरण तीन में रखने पर, ठीक है। तो लिखो y और z का मान समीकरण तीन में रखने पर, y और z का मान समीकरण तीन में रखने पर, भाई y का मान कितना है तीन के, यहां पे रख दो तीन के, ये तीन के, और यहां पे z का मान आपका है सात के, ये यहां पे रख दो सात के, और बराबर में आपका कितना है एक सौ अस्सी, रख दिया ना बेटा। सात के और तीन के कितना होगा दस के होगा, सात के और तीन के कितना होगा दस के, और बराबर में अपना कन है एक सौ अस्सी। अब अपन के को मान निकालना है, के करना है, के को मान निकालना है। तो देखो के को मान निकालना है तो ए एक सौ अस्सी ही सामने और ए दस गुणा महीना तो अठीन आ जाएगा भाग में, ठीक है। देखो अब क्या होगा, के को मान निकालना एक जीरो एक जीरो कट को, के को मान कतो आगो अट्ठारह आगो, सीधो सो काम है। अब के का मान आपका अट्ठारह आ गया, क्या आ गया, के का मान आपका अट्ठारह आ गया। सो दैट यहां से के का मान अट्ठारह आ गया तो y का मान निकालूं बेटा, y बराबर कितना है तीन के है, तो यहां से तीन गुणा अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह तीस चौवन डिग्री, y का मान कितना आ गया चौवन डिग्री। उसके बाद z का निकालूंगा, Z का मान सात के है यानी सात गुणा अट्ठारह और आठ सतु छप्पन में सात एकम सात और पांच कत्ता होगा बारह, एक सौ छब्बीस डिग्री आ जाएगा। और लेकिन मान की को आयो बेटा, z को मान आयो, अफन मान की को निकालना है, अफन मान निकालना है अक्ष को। एक चीज देखो, अक्ष को मान z के बराबर है समीकरण दो से, यानी कि आपका अक्ष का मान भी आप कितना आ जाएगा एक सौ छब्बीस डिग्री। कैसे आ जाएगा, चूंकि अक्ष बराबर z समीकरण नंबर दो से अक्ष का मान भी कितना आ जाएगा, यहाँ पे क्वेश्चन हो चुका है, इसके आगे करने की जरूरत नहीं है बेटा। मैंने कहा था एक बार देख लेना, दोबारा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो का वो अपने दिमाग में एक बार बिठा लेना, दूसरी बार बिठाने की जरूरत नहीं, किसी दूसरे टीचर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर एक बार भी नाइन्थ क्लास में स्कूल नहीं गए हो फिर भी ये चीज़ समझ में आ जाएगी। आई बात समझ में? एक बार और बता देता हूँ, जिस भाई ने देख लिया है कोई दिक्कत नहीं है, चले जाओ वीडियो को छोड़ के, जिसने जिसको नहीं समझ में आया एक बार और देख लेना, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या किया मैंने, अक्ष और वाई को जोड़ा, क्योंकि ये क्या है अंदर की तरफ बने हुए कोण है, अंतः कोण है, एक सौ अस्सी के बराबर कर दिया।
उसके बाद में मैंने ये क्या है, तीनों समांतर रेखाएं हैं, इस वजह से ये वाला कोण है इस कोण के बराबर हो जाएगा, अक्ष बराबर जेड। देन आगे हम बात करेंगे अक्ष का मान जेड रख देंगे, यहां से 180 के बराबर करेंगे। हमें गिवन था y अनुपात z है वो इतना है, ये इतना लिखा, इसको एंगल में चेंज कर दिया। ये वैल्यू हमने यहाँ पे पुट की, यानी समीकरण नंबर 2 में या 3 में पुट कर दी। यहाँ से हमने k का मान निकाला, k का मान y और z में रखा और z का मान अक्ष के बराबर है समीकरण नंबर 2 से, तो हमारा अक्ष का मान भी कितना आ गया, 126 डिग्री। अगर आपको समझ में आ गया है छोटा सा लाइक ठोक दो, दोस्तों के साथ शेयर करना तो बनता है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई शुरुआत के साथ, नई उम्मीद के साथ और नए वीडियो के साथ, नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए राम राम।